Hello guys, welcome back to my channel drama series. पिछले पार्ट की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि
आगे मार्क सीधा चाकित के पास जाता है और कहता है, तुम बेली की लाइफ से दूर रहने का क्या लोगे? तो चाकित कहता है, अगर तुम बेली की लाइफ से हमेशा हमेशा के लिए दूर चले जाओगे तो मैं बेली को छोड़ दूंगा, इसलिए अब फैसला तुम्हारा है। और चाकित ये कहकर वहां से चला जाता है। आगे मार्क बेली की लाइफ से हमेशा हमेशा के लिए दूर जाने का प्लान बना लेता है। तो बेली मार्क से पूछती है, क्या ये बात सच है कि मेरी फैमिली के मौत में मिरेकल कंपनी का हाथ है? तो मार्क कहता है हाँ, और उससे माफ़ी भी मांगता है। तो बेली जैसे ये बात सुनती है तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। अगले दिन मार्क बेली की लाइफ से हमेशा हमेशा के लिए दूर चला जाता है। तो बेली ये सब देखकर पूरी तरह सैड हो जाती और पूरी तरह देवदास मोड में चली जाती है। आगे मई और पोंग को पता चलता है कि मई प्रेग्नेंट है। तो पोंग ये बात सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और वो अपनी जिम्मेदारी से भागने लगता है। तो मई कहती है, मुझे भी तुम जैसे घटिया इंसान से कोई उम्मीद नहीं है, इसलिए तुम्हें इसकी जिम्मेदारी लेने की कोई जरूरत नहीं है। तुम अपनी लाइफ में खुश रहो और मैं अपनी लाइफ में खुश रहूंगी। तो बेचारा पोंग इस प्रेगनेंसी की बात को सुनकर पूरी तरह डर गया होता है और उसे समझ में नहीं आता कि आखिरकार वो करे तो करे क्या। और पोंग अपनी जिम्मेदारी से भागकर वहाँ से चला जाता है। आगे मार्क मिरेकल को बदलने की पूरी प्लानिंग कर लेता है और वो वहाँ के कुछ स्टाफ को चेंज भी करने लगता है। तो निक को ये आइडिया बिल्कुल भी पसंद नहीं आता और वो मार्क को ये काम बंद करने को भी कहता है, पर मार्क उसकी एक भी नहीं सुनता। इधर चारिन के पूरे प्लान पर पानी फिर रहा होता है क्योंकि वो सारे बंदे उसके काम के होते जिसे मार्क अपनी कंपनी से बाहर निकाल रहा होता है। दूसरी तरफ मई को बेली की ऐसी हालत नहीं देखी जाती, तो मई मार्क और बेली को मिलाने का एक प्लान बनाती है और वो उन दोनों को मिलाती भी है, पर मार्क बेली को देखकर उससे दूर भागने लगता है। तो बेली उसका पीछा ही नहीं छोड़ती कि तभी मार्क को कंपनी से एक इम्पोर्टेंट कॉल आता है और मार्क वहाँ से चला जाता है। तो बेली भी मार्क के पीछे जाती है। आगे मार्क को पता चलता है कि एक बंदा उसकी कंपनी की सारी इन्फॉर्मेशन लेकर भाग गया है। तो मार्क उस बंदे के पीछे जाता है उससे बात करने के लिए, लेकिन उससे पहले ही एक बंदा उसे मारकर वहाँ से जा चुका होता है। तो मार्क ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है कि तभी वहाँ पर बेली आ जाती है और उस बंदे को मरा हुआ देखकर तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और उसे लगता है कि ये सारा काम मार्क ने ही किया है। तो मार्क बेली को समझाने की कोशिश करता है कि उसने उस बंदे को नहीं मारा, पर बेली उसकी एक बात भी नहीं सुनती और उसे खूनी समझकर वहाँ से चुपचाप चली जाती है। आगे मार्क बेली से मिलने के लिए जाता है और उसे बताता है कि उसने उस बंदे को नहीं मारा और वो ये बात कहकर जाने लगता है। तो बेली कहती है, बस तुम मुझे यही बताने के लिए यहाँ पर आए थे। तो मार्क कहता है, हाँ मैं बस यही बताने के लिए यहाँ पर आया था कि मैंने उस बंदे को नहीं मारा। तो बेली कहती है, मुझे तुम पर भरोसा है कि तुम ऐसा कोई भी काम नहीं करोगे जो इलीगल होगा, तभी के लिए मुझे माफ़ कर दो कि तभी मैं कुछ ज़्यादा ही ओवर रिएक्ट कर गई। तो मार्क कहता है, तुम माफ़ी क्यों मांग रही हो, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है।
आगे बेली मार्क से सीधा पूछ ही लेती है कि आखिरकार उसकी फैमिली को किसने मारा, क्योंकि वो ये बात जानने के लिए मरी जा रही है। वो सबके सामने ऐसा प्रिटेंड तो कर देती है कि वो बहुत खुश है और वो अपने पेरेंट्स के मौत के बारे में कुछ भी जानना नहीं चाहती, लेकिन मुझे जानना है कि मेरे पेरेंट्स का खून किसने किया है, प्लीज मुझे बता दो। और तुमने मेरे लिए इतना कुछ क्यों किया? जब भी मैं किसी मुसीबत में फंसती हूँ तुम हमेशा मेरी हेल्प करने के लिए आ जाते हो, आखिरकार तुम्हारा ये सब करने का क्या इरादा है, प्लीज मुझे बताओ। तो बेचारा मार्क बेली को इतना परेशान देखकर पूरी तरह परेशान हो जाता है और उसे भी रहा नहीं जाता और वो बेली को पूरी सच्चाई बता देता है कि उसने ही उसके पेरेंट्स को मारा था। तो बेली ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो मार्क कहता है मैंने बहुत कोशिश की कि तुम्हें ये बात ना पता चले, लेकिन तुम्हें ये बात पता चल ही गई है, तो अब तुम मुझसे नफरत करो या मुझे गालियाँ दो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है, इसलिए प्लीज़ मुझसे नफरत करो, मुझे गालियाँ दो, मुझे कोसो और तुम्हारा जो मन करे वो करो तुम मेरे साथ, मैं उफ तक नहीं करूँगा। और मार्क ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो बेचारी बेली ये बात हजम ही नहीं कर पाती कि मार्क इतना बड़ा धोखा उसके साथ कर सकता है और उसके लिए इस बात पर यकीन करना तो नामुमकिन ही हो जाता है कि मार्क ने उसकी फैमिली को मारा है, क्योंकि मार्क ने कभी भी उसके साथ कुछ भी बुरा नहीं किया, उल्टा उसके साथ हमेशा अच्छा ही किया है, तो फिर वो उसे इतना बड़ा दर्द कैसे दे सकता है। ये मार्क बेली को ये सच्चाई बताकर पुकेत शिफ्ट हो जाता है और वो बेली से बहुत ही कम मिलता है। दूसरी तरफ बेलून को जब पता चलता है कि मई प्रेग्नेंट है तो वो ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और अपने भाई से पूछती है कि वो इतनी बड़ी गलती कर कर अपनी जिम्मेदारी से पीछे कैसे हट सकता है। तो पोंग कहता है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, मई ने मेरा फायदा उठाया है और इसमें मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। और पोंग मई से अपना सारा पल्ला झाड़ लेता है। तो बेलून को अपने भाई पर बहुत ही गुस्सा आता है क्योंकि वो मई और अपने बच्चे की जिम्मेदारी छोड़कर बेली को प्रपोज करने के लिए जा रहा होता है। तो बेलून अपने भाई के सामने खड़ी हो जाती है और कहती है अगर आज पापा जिंदा होते तो वो कभी भी तुम्हें इतनी बड़ी बेवकूफ़ी करने नहीं देते। मुझे पता है कि तुम दोनों से गलती हुई है, लेकिन इस गलती की जिम्मेदारी उस बच्चे की तो नहीं है। उस बच्चे का क्या कसूर था जिसे तुम इस तरह ट्रीट कर रहे हो? तुम हमेशा हमारी माँ से इसी बात पर गुस्सा थे ना, क्योंकि वो हमें बचपन में छोड़कर एक अमीर आदमी के साथ भाग गई। लेकिन अब जो तुम कर रहे हो, क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम माँ के नक्शे कदम पर चल रहे हो? तुम भी अपने बच्चे की जिम्मेदारी छोड़कर भाग रहे हो। कुछ तो इंसानियत दिखाओ, उस बच्चे का क्या कसूर है? क्या उस बच्चे की नसीब में माँ बाप का प्यार नहीं लिखा? क्या तुम चाहते हो कि वो बच्चा भी बिना बाप के पले? जरा इस बारे में सोचो। तो पोंग जैसे ये सारी बातें सुनता है तो उसकी अंतरात्मा उसे झिझोड़ने लगती है और वो बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। तो बेलून को लगता है कि पोंग पर उसकी बातों का कोई असर नहीं हुआ और वो बेली को प्रपोज करने के लिए गया है। आगे पोंग बेली को प्रपोज करने के लिए जाता है तो बेली उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है, पर पोंग बीच में ही कल्टी मार लेता है क्योंकि उसे अपनी गलती का एहसास हो गया होता है कि वो उस बच्चे के साथ गलत कर रहा है, चाहे वो बच्चा उन दोनों के प्यार की निशानी ना हो, पर वो बच्चा इस दुनिया में आने वाला है और वो उस बच्चे के साथ इतनी बड़ी नाइंसाफी नहीं कर सकता। तो पोंग डिसाइड कर लेता है चाहे कुछ भी हो जाए वो उस बच्चे की जिम्मेदारी लेगा और एक अच्छा बाप बनकर दिखाएगा। आगे बेली बेलून के पास जाती है और उससे पूछती है कि पोंग को क्या हो गया, वो इस तरह की हरकत क्यों कर रहा है। तो बेलून बेली को पोंग की इतनी बड़ी गलती के बारे में नहीं बता पाती क्योंकि उससे बोला ही नहीं जाता। आगे पोंग सीधा मई के पास जाता है और उसे कहता है कि मैं इस बच्चे की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूँ, इसलिए तुम मुझसे मेरा हक नहीं छीन सकती। तो मई कहती है बहुत जल्द ही याद आ गया कि तुम बाप बनने वाले हो, लेकिन याद रखना तुम्हारा इस बच्चे से कोई वास्ता नहीं है, मैं इस बच्चे को अकेले ही पाल लूंगी। तो पोंग कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकती हो, हम दोनों के बीच जो भी हुआ उसकी जिम्मेदारी हम दोनों की है और इस बच्चे पर मेरा भी उतना ही हक है जितना तुम्हारा है। पर मई पोंग की किसी बात का कोई जवाब नहीं देती और उसे अपने आप से दूर रहने की सलाह देती है, पर पोंग उसकी एक बात भी नहीं सुनता और उसके साथ गोंद की तरह चिपक जाता है कि तभी वहाँ पर यांग आ जाता है और उन दोनों को इस तरह देखकर पूछता है कि तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो पोंग अपनी जल्दबाजी में अपना बड़ा सा मुंह यांग के सामने खोल देता है कि मई प्रेग्नेंट है। तो यांग जैसे ये सुनता है कि मई बिना शादी के ही प्रेग्नेंट हो गई है, उसका पारा तो सातवें आसमान पर ही पहुंच जाता है। तो वो मई से तुम इतनी घटिया हरकत कैसे कर सकती हो, तुमने हमारे खानदान का नाम बुरा दिया, तुम शादी से पहले प्रेग्नेंट कैसे हो सकती हो, अगर समाज को इस बारे में पता चलेगा तो तुम्हें पता है मेरी क्या इज्जत रह जाएगी, तुम्हारे बच्चे का होने वाला बाप कौन है, किस कमीने के साथ तुमने मुंह काला किया, मुझे बताओ। तो पोंग कहने ही वाला होता है कि वो इस बच्चे का बाप है कि उससे पहले ही वहाँ पर मार्क आ जाता है और यांग के सामने ये कह देता है मई के पेट में पल रहा बच्चा उसका है। तो यांग जैसे ये सुनता है तो वो खींच कर मार्क को एक थप्पड़ लगाता है और कहता है मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, मुझे लगा था कि तुम एक अच्छे इंसान हो, लेकिन तुम भी एक घटिया इंसान निकले। और यांग अपना सारा गुस्सा मार्क पर निकाल कर वहाँ से चला जाता है। आगे मई मार्क को कहती है तुमने ऐसा क्यों किया, तुम्हें पता है तुम्हारी इस हरकत से कितना बड़ा बवाल मच सकता है। तो मार्क कहता है तुम मेरी परवाह मत करो, मैंने जो भी किया है वो सब जानबूझकर किया है। तो मई कहती है तुम्हारे कहने का क्या मतलब है। तो मार्क कहता है तुम ज़्यादा मत सोचो, आगे का मामला मैं संभाल लूंगा। तो पोंग भी बीच में बोलने लगता है और कहता है तुमने ऐसा क्यों किया, ये होने वाला बच्चा मेरा है, फिर तुमने इस बच्चे को अपना नाम क्यों दिया। तो मई कहती है बकवास करना बंद करो, ये बच्चा तुम्हारा नहीं है और हम दोनों के बीच कोई रिश्ता नहीं है, इसलिए आइंदा से मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। और मई ये कहकर वहाँ से चली जाती है। तो बेचारे पोंग का तो दिल ही टूट जाता है।
पर उसके लिए एक तरह से अच्छा भी होता है क्योंकि अगर यांग को पता चल जाता है कि मई के पेट में पलने वाला बच्चा उसका है तो यांग उसे कच्चा ही चबा जाता। आगे मार्क बेली से दूरी बनाकर रखता है, जहाँ पर भी वो बेली को देखता है वो उसे इग्नोर करके चला जाता है। तो बेली को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता।
इधर चारिन अपने बंदों के साथ मिलकर निक और मार्क के खिलाफ साजिश रचती है और मार्क के दिमाग में ये बात डालने की कोशिश करती है कि दूसरे गैंग वाले लोग उसके बंदे को मार रहे हैं, अगर उसने कोई एक्शन नहीं लिया तो वो गैंग वाले लोग उसके सारे बंदों को मार डालेंगे। तो निक ये सब बात सुनकर सोच में पड़ जाता है। आगे चारिन खुन टोन को भी अपने साथ मिलाने की पूरी प्लानिंग कर लेती है और खुन टोन भी उसकी बातों में आ जाता है।